वंदे Purushottam. श्री श्री ठाकुर जी के एक भक्त हुए श्री देवी प्रसाद मुखोपाध्याय। वो लिखते हैं कि उन्नीस सौ तिरपन साल की घटना है। आश्रम में उस समय विद्युत प्रकाश की व्यवस्था नहीं थी। संध्या के बाद ठाकुर बंगला के विस्तीर्ण प्रांगण में श्री श्री ठाकुर जहाँ बैठते हैं, वहाँ लालटेन लेकर बैठा जाता। लालटेन के प्रकाश में ही पढ़ने लिखने का काम होता। गर्मी के दिनों में देवघर के उस पहाड़ी इलाके में काला बिच्छू और करेत सांप का उत्पात बढ़ जाता। इसलिए श्री श्री ठाकुर का आदेश था कि रात में कोई भी बिना टॉर्च और लाठी के चलना फिरना नहीं करे। इसके लिए बहुत लोगों को टॉर्च लाए गया। बाजार से टॉर्च खरीद कर लाने एवं श्री श्री ठाकुर द्वारा निर्देशित व्यक्ति को देने के काम में नियुक्त थे श्री मणिंद्र कुमार चट्टोपाध्याय, संक्षेप में मणि चटर्जी दा। किसी किसी दिन मणिदा को टॉर्च लाने के लिए चार पांच बार साइकिल से बाजार जाना पड़ता। रात में चलने फिरने की समस्या का समाधान इस तरह से हुआ, किंतु आकाश में ज्योत्सना, चांद का प्रकाश नहीं रहने पर ठाकुरबाड़ी तत्कालीन नाम बड़ाल बंगला के अधिकांश भागों में अंधेरा रहता। कहीं कहीं कोई लालटेन जलाकर काम करते या कहीं कोई लड़का पढ़ाई लिखाई करता, किंतु अगल बगल में अंधकार रहता। इस समस्या के समाधान के लिए श्री श्री ठाकुर बांस का ठाट दोनों ओर दो बांस का खूंटा गाड़कर उस पर एक बल्ला रखकर शक्तिशाली पेट्रोमैक्स टंगवाने की व्यवस्था किए। संपूर्ण परिसर में विशेषकर जिधर से लोगों का आवागमन था, कुल बारह जगह बांस गाड़कर उसमें लाइट देने की व्यवस्था हुई। इसके फलस्वरूप आंगन बहुत हद तक प्रकाशित रहा। किसी कर्मी का काम ही था संध्या के पहले सभी पेट्रोमैक्स को साफ कर मेंटल ठीक कर तेल भरकर जला देना। अंधेरा होने से पहले ही बांस की सीढ़ी लेकर उन सभी ढाट में पेट्रोमैक्स को डोरी से बांध देना। यह कार्य नित्य ही चलता। संबंधित कर्मी अपने काम में जिससे कभी विलंब नहीं रहे या काम में किसी प्रकार की त्रुटि नहीं करे, उस ओर भी श्री श्री ठाकुर की तीक्ष्ण दृष्टि थी। एक दिन संध्या होने को है। श्री श्री ठाकुर बड़ाल बंगला के यति आश्रम में एक हाथ वाली कुर्सी पर भक्त वृंद परिवेष्टित हो बैठे हुए हैं। विभिन्न विषयों पर बातचीत चल रही है। हठात श्री श्री ठाकुर बोले, अभी तक पेट्रोमैक्स क्यों नहीं टांगा गया है? और उसका कारण जानने के लिए उठकर बड़ाल बंगला के प्रधान फाटक की ओर चले। इस फाटक के भीतर प्रवेश करते ही बाईं ओर थी भगीरथ दा सरकार की डिस्पेंसरी। वहीं बैठकर कर्मी पेट्रोमैक्स ठीक ठाक कर जला लेते, फिर एक एक कर सब जगह टांग देते। पहला पेट्रोमैक्स दिया जाता डिस्पेंसरी के सामने, जिससे फाटक का सामने वाला भाग प्रकाशित रहता।
आज भी उक्त कर्मी वहीं बैठकर काम कर रहा है। किसी कारण से काम में देरी हो गई है, इसलिए तेज़ी से हाथ चला रहा है। जिस किसी कारण से हो क्यों नहीं, काम में तो गड़बड़ी हुई है, और वह हुई है इसलिए कि व्यक्ति समय का पाबंद या बात में संगति रखकर चलने का अभ्यस्त नहीं है। यह त्रुटि उसके जीवन के अन्यान्य क्षेत्र में भी दुख की सृष्टि करेगा, किंतु इस फांक के पूरण की क्या व्यवस्था लिए लोक शिक्षक श्री ठाकुर अनुकूल चंद्र। पेट्रोमैक्स जलाना हो गया था। दृढ़ पदविक्षेप से आगे बढ़े श्री श्री ठाकुर। बिना कुछ बोले हाथ में ले लिए एक पेट्रोमैक्स। उसके बाद डिस्पेंसरी के सामने बाँस के साथ लगे हुए सीढ़ी पर सीधे पाँव रखे। दाहिने हाथ में पेट्रोमैक्स टांगने के लिए उठे हैं। इससे पहले तक कोई समझ नहीं सका था कि क्या घटित होने जा रहा है। सभी देख रहे थे श्री श्री ठाकुर का क्रियाकलाप। अब सभी भौचक्का हैं और वह कर्मी, वह अपने स्थान पर किंग कर्तव्य विमूढ़ हो खड़ा है। क्या घटना घटने जा रही है, यह समझकर वह आर्तनाद कर उठा, ठाकुर, मैं अभी ही टांग रहा हूँ। जल्दी जल्दी आकर श्री श्री ठाकुर से पेट्रोमैक्स ले लिया। श्री श्री ठाकुर भी उसके हाथ में पेट्रोमैक्स देकर एक और खड़े हो गए। उनका जो उद्देश्य था वह सिद्ध हुआ। अब काम हो जाएगा। उक्त कर्मी विद्युत गति से सब पेट्रोमैक्स टांगने लगा। श्री ठाकुर के लिए एक कुर्सी लाई गई। श्री ठाकुर उस पर बैठकर तंबाकू पीने लगे। ध्यान देने योग्य, यहाँ भी श्री ठाकुर कोई डांट डपट नहीं किए। कर्मी की भूल के लिए कोई कैफियत भी नहीं पूछे, किंतु उसका फिर किसी काम में भूल नहीं हो या किसी काम में ढील ढाल या आलस्य नहीं हो, उसकी व्यवस्था कर दिए। दृप्त भंगिमा में लीलायित उनका यह आचरण कर्मी के हृदय में ऐसा अनुच्चारित प्रभाव विस्तार कर गया जो डांट डपट करने से भी नहीं होता, किंतु समय मुताबिक काम करने की प्रेरणा उसके प्राण में गुथ गई। सातवती सितंबर 2016 पेज संख्या सैंतीस और अड़तीस से। जय गुरु।